राजस्थान की राजनीति में चेहरे, मोहरे और रिश्ते बन और बिगड़ रहे हैं। अदावत दिखाई देती है, कहीं रिश्तों में गर्माहट भी दिखाई देती है। लेकिन राजस्थान की राजनीति अब चुनाव के मुहाने पर है। अगले पांच साल के लिए नया नेता और नई पार्टी का चयन होना है। इस बीच में कांग्रेस के बाद अब एक नई लड़ाई भाजपा में आंतरिक तौर पर छिड़ी हुई है। तो आइए आपको दिखाते हैं कि अमित शाह की मौजूदगी में वसुंधरा राजे को दरकिनार करने वाला ऐसा कौन सा वाकया हुआ जो इस वक्त सुर्खियां बटोर रहा है। क्यों आखिर इस मुद्दे पर राजस्थान चौक को चर्चा करनी पड़ रही है? क्यों राजस्थान भाजपा के लोगों को ऐसा लग रहा है कि मंच पर कुछ सही नहीं हो रहा है, जो घट रहा है वो अपमानजनक है, तिरस्कारपूर्ण है, या एक नेता को राजस्थान से दूर करने की कवायद? इन्हीं के बीच में केंद्र के नेता गठजोड़ कर रहे हैं, मिलाप करने की कोशिश कर रहे हैं और वो गठबंधन ये दिखाना चाहते हैं कि यहाँ सचिन पायलट और अशोक गहलोत जैसी लड़ाई नहीं, यहाँ केवल और केवल आपसी प्रेम और केंद्रीय भाजपा का डंडा है। तो आइए दिखाते हैं आपको कि उदयपुर में अमित शाह जब मंच पर थे, अमित शाह के नाम का संबोधन किया गया, उससे ठीक पहले क्या वाकया हुआ जो इस वक्त सुर्खियों में बना हुआ है।
देश के लौह पुरुष, आधुनिक और कश्मीर को मुक्त करने वाले आदरणीय गृह मंत्री अमित शाह साहब से निवेदन करूंगा, आए और अपनों को संबोधित करें। स्वागत है भाई, स्वागत है, स्वागत है भाई, स्वागत है। माननीय गृह मंत्री जी अपनी बात कहें, इससे पहले हमारी भूतपूर्व और अभूतपूर्व मुख्य पूर्व मुख्यमंत्री आदरणीय वसुंधरा जी से कहूंगा कि वो संबोधित करें।
आप देख रहे हैं राजस्थान चौक और मैं हूं अंकित तिवारी। आज बात उदयपुर में देश के गृह मंत्री, भाजपा के कद्दावर नेता अमित शाह के मंच पर हुई एक ऐसी घटना की जिसके चलते राजस्थान की राजनीति में चर्चाएं गर्म हो गई है। क्या वसुंधरा राजे को कमान मिल रही है?
लेकिन इस बीच चिंता की बात यह है कि क्या राजस्थान भाजपा अपनी ही पूर्व मुख्यमंत्री, राजस्थान में भाजपा के मुख्यमंत्री के तौर पर 10 साल बिता चुकी वसुंधरा राजे को दरकिनार कर रही है? क्या भाजपा के नेता मंच पर वसुंधरा राजे को संबोधन से दूर करना चाहते हैं? ये बड़ा सवाल मैं नहीं उठा रहा हूं। ये उस मंच पर राजस्थान और उदयपुर की जनता ने आज देखा जब मंच पर वसुंधरा राजे का संबोधन नहीं हुआ था और अमित शाह आ गए। राजेंद्र राठौड़ भाजपा के नेता प्रतिपक्ष हैं, उन्होंने सीधे अमित शाह के संबोधन के लिए पुकार उठा दी। जनता से भाजपा और अमित शाह की जय जयकार के नारे लगा दिए, लेकिन अमित शाह नहीं आए। कुर्सी पर उनका मूवमेंट जीरो फीसदी रहा। जब मंच पर नेता प्रतिपक्ष अमित शाह के नाम का संबोधन कर रहे थे तो अमित शाह चुपचाप बैठे हुए थे। उनके बॉडी मूवमेंट से एक बार भी ऐसा नहीं लगा कि वो संबोधन के लिए उठकर जाने वाले हैं। उन्होंने सीपी जोशी, जो प्रदेशाध्यक्ष है, उनके जरिए राजेंद्र राठौड़ को मैसेज भिजवाया कि इस दूरी को पाटिए, वसुंधरा राजे का नाम पुकारिए, और यहीं से राजस्थान की राजनीति में चर्चाएं शुरू हो गई। मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे भी आश्वस्त थी कि नाम अमित शाह की जगह उनका संबोधन के लिए बुलाया जाएगा, लेकिन राजे के चेहरे पर नहीं बुलाने पर भी शिकन नहीं दिखी, क्योंकि वो जानती हैं कि राजस्थान की राजनीति में इस वक्त भी चेहरा वही है। ऐसे में अमित शाह के कहने पर उन्होंने संबोधन दिया और इस संबोधन के बाद अमित शाह ने राजस्थान की जनता के सामने भाजपा की रीति नीति और 9 साल केंद्र सरकार में कामकाज का ब्यौरा रखा। लेकिन राजस्थान में हुई यह अदावत अब नया मोड़ ले रही है। भाजपा इन दिनों लगातार सुर्खियों में है आंतरिक गतिरोध की वजह से। जोधपुर की सभा में हुए बाबू सिंह राठौड़ और गजेंद्र सिंह शेखावत के समर्थकों के बीच में तीखे झगड़े को अभी तक राजस्थान भाजपा का कार्यकर्ता नहीं बुला पाया था। इस बीच में उनकी सर्वमान सर्वोपरि नेता को दरकिनार करना भी शायद ही भाजपा के लोगों को पच रहा होगा। लेकिन अमित शाह ने जो संकेत दिया, क्या वो राजस्थान की राजनीति के लिए है कि 2023 का चुनाव भी वसुंधरा राजे के बिना संभव नहीं है? वसुंधरा राजे बड़ी भूमिका में आ रही है और जल्द ही भाजपा इसकी घोषणा करेगी। क्या ऐसा इशारा अमित शाह ने उन वसुंधरा राजे को संबोधन के लिए बुलाने के दौरान दिया? मुख्यमंत्री के तौर पर अपने दो कार्यकाल पूरे कर चुकी वसुंधरा राजे तीसरी बार राजस्थान में संभावनाएं देख रही है। वो और उनकी टीम भी आंतरिक तौर पर कोशिश में है, लेकिन हरी झंडी केंद्र से मिल नहीं रही है। वो हरी झंडी का इंतजार है कि कोई ऐसी कमान, ऐसा पद दिया जाए जिनमें वसुंधरा राजे की भूमिका भी तय हो। हालांकि इस वक्त वो वरिष्ठ उपाध्यक्ष हैं भाजपा की और केंद्र का यह बड़ा पद है, लेकिन उनका मन राजस्थान में रमा हुआ है।
ऐसे में सचिन पायलट और अशोक गहलोत की तीखी लड़ाई कांग्रेस में जब नया मोड़ ले रही है, उस बीच में भाजपा में ये सुर उठना सीधे तौर पर बताता है कि अभी अदावत लंबी है और चुनाव में गर्माहट भी पूरी है। राजस्थान की राजनीति में हुआ यह वाकया आज चर्चा का विषय है। वीडियो वायरल हो रहे हैं और मंच पर जो घटनाक्रम हुआ वो संदेश उन नेताओं पर भी है जो मंच पर सुर्खियां बटोरना चाहते हैं। हालांकि हमेशा विपक्ष और राजनीति के विश्लेषक ये कहते हैं कि कांग्रेस से ज्यादा मुख्यमंत्री के दावेदार भाजपा में हैं, लेकिन यहां सबसे बड़ा सवाल यही है कि इसके लिए विधानसभा सीटों में संख्या बल लाना होगा। तो फिलहाल के लिए इतना ही। राजस्थान की राजनीति की तमाम ऐसी घटनाएं, तमाम ऐसी सुर्खियां हम आपको बताते रहेंगे और साथ ही आपको दिखाते रहेंगे कि राजस्थान की राजनीति में क्या कुछ घट रहा है। राजस्थान चौक के तमाम सोशल मीडिया हैंडल्स को आप फॉलो करते रहिए और बने रहिए हमारे तमाम प्लेटफॉर्म्स के साथ। नमस्कार।